css में हम लोग लास्ट वीडियो में जो हम लोग कोड विद sadiq का एक प्रोजेक्ट बनाए थे, उसमें आज हम लोग मल्टीपल पेज की तरफ ध्यान देंगे कि कैसे मल्टीपल पेज बनेगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, अगर आप मल्टीपल पेज बनाना चाहते हैं तो इसमें जो आपको ना कंटेंट है जो सेम है सभी पेज में, वो क्या है। पहले तो वो ऊपर में आप हेडर जो देख रहे हो वो उस पेज में भी सेम रहेगा। जैसे आपने लॉगिन पे क्लिक किया तो आप देख रहे हो कि ऊपर में हेडर है एज it is है, कोई चेंजेस नहीं आ रहा है। तो आप अपना नया पेज बनाएंगे इसी फोल्डर के अंदर में। यहाँ पे जैसे मान लो आपने नाम रख दिया login dot H T M L या apply dot H T M L, जो भी नया फाइल का नाम होगा वो रख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। और इंडेक्स में वो सारी चीज़ें आपको वापस कॉपी पेस्ट कर लेनी है जो चीज़ सेम रहेगा। जैसे कि आपको हेड का सेक्शन सेम रहेगा, कॉपी करना है और बस सिंपली पेस्ट कर लेना है। ध्यान रहे अब जब हम अप्लाई के पेज में जाएंगे तो टाइटल में कुछ ना कुछ बदलाव होगा। अप्लाई और लॉगिन हम यहाँ लिख देते हैं, ठीक है। इस, इसी तरीके से इंडेक्स में अगर आप हेडर को देखेंगे, देखो सब लोग हेडर को जो सेक्शन देखोगे तो इसको कॉपी कर लेना है क्योंकि ये हेडर सेम है लॉगिन के पेज में, तो कोई चेंजेस नहीं है। बॉडी टैग शुरू करिए और बॉडी टैग के अंदर में ये हेड डाल दीजिए, ठीक है। अब आपको बाकी जो काम है वो करिए जो करना है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे इसको लिंक कैसे करेंगे पहले वो देख लेते हैं। तो इंडेक्स के पेज में आप देखेंगे कि यहाँ पे हम लिंक बनाए थे तो ये ए टैग से बनाए थे। ए टैग में आपको बस यहाँ पे पेज का नाम लिख देना है। कौन से पेज में जाना है, लॉगिन और login dot H T M L में जाना है। और लॉगिन में भी हेडर है चूँकि, तो वहाँ पे भी आपको सेम चीज़ लिखना पड़ेगा, login dot H T M L. अब क्या होगा इसका मतलब, इसका मतलब ये है कि जो आपका प्रोजेक्ट है अब इस पर क्लिक करने से दूसरे पेज में जाएगा। जैसे देखो चला गया, ऊपर में आपको पेज का नाम दिख रहा है यहाँ पे, और आप आराम से देख पा रहे हो कि ये क्लिक करने से ये डब्बा खुल रहा है। बॉडी में मैंने डाला था जो कलर वो बैकग्राउंड में सेम आ रहा है, कोई कुछ नहीं करना। अब जो बीच में जो कार्ड है ये बनाना है बस इस पेज में। तो आपको बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, आप अपने नॉर्मल लॉगिन में जाइए, हेडर के बाद यहाँ पे कंटेंट हम बनाते हैं यहाँ पे कंटेंट नाम से, ठीक है। ध्यान रहे css में वो नाम यूज़ नहीं होगा जो पहले से यूज़ हुआ हुआ है उस पेज में भी, क्योंकि दोनों पेज का css सेम है। तो हम ऐसा नाम ही रखेंगे जो पहले इस्तेमाल नहीं किया गया। तो हम ऐसे कंटेंट नाम रखा और कार्ड नाम रखा। css बगल में खोल लेते हैं ताकि इसका css हो सके। तो हम इसको css का सारा भाग छोड़ते हुए हम यहाँ नीचे एक कमेंट लिख देंगे, बस हो गया। और लिख देंगे यहाँ पे login page, login page CSS, ऐसा कर सकते हैं। और ऐसा भी कर सकते हैं कि आप चाहो तो दूसरा पेज अलग से लॉगिन का बना सकते हो, कोई पंगा नहीं है इसमें। देखो login dot C S S, लेकिन इस पेज को इस पेज में इंपोर्ट कर लेना है, यानी लॉगिन का css को इसमें कर लेना है और ये तो कनेक्ट है ही है। तो आप इसके लिए क्या करोगे, ऊपर वाला लाइन में फर्स्ट लाइन में आप क्या करोगे, एक छोटा सा काम करोगे, एट the rate लगाओगे और लिखोगे इंपोर्ट, और यहाँ पे डाल दोगे फाइल का नाम, किसको आप इंपोर्ट कर रहे हो, बस हो गया।
ऐसा लिखने से क्या होगा कि login dot C S S का जितना css है वो यहाँ पे आ जाएगा और बाकी css ये वाला तो काम करेगा ही करेगा। तो इससे क्या होगा कि जब हम इस पे css कर रहे हैं login dot C S S पे, तो वो स्टाइल में इंक्लूड हो जाएगा, यानी यहाँ आ जाएगा और स्टाइल से आराम से वो कनेक्ट है, ये देख रहे हैं आप स्टाइल ही कनेक्ट है, तो वो वहाँ पहुँच जाएगा। तो इससे क्या फ़ायदा होगा कि आप सेपरेट कर सकते हैं अलग अलग पेज का css अलग अलग। तो मैं प्रूफ के लिए ये दिखा देता हूँ, कंटेंट नाम का css होगा और डॉट कार्ड नाम का होगा। तो हम आराम से इसको कंटेंट को क्या करेंगे, यहाँ पर डिस्प्ले फ्लेक्स लगाते हैं, देखो सब कुछ करके दिखाते हैं। Display flex, justify content, sorry justify content center, align item center, align item center. और एक चीज़ ध्यान रखना, वो व्यू हाइट, आपको हाइट कितना देना है वो देख लेना। तो हमको 600 पिक्सल मान लो मैंने दे दिया, अगर ज़रूरत पड़ेगा तो और देंगे। ये कार्ड है, कार्ड का बैकग्राउंड कलर वाइट था तो वाइट ही डाल देते हैं। और इसका विथ कितना होगा वो बता दो। तो विथ क्या है कि हमको यहाँ पे 30-35% का विथ चाहिए, हम दे दिया। और हाइट फ़िलहाल के लिए 400 पिक्सल दे दिया। तो आप उस बॉक्स को यहाँ पे देख पाओगे। देखो तो ये जो बॉक्स बनाया, ये बनाया कहाँ से हम, ये login dot C S S में बनाया। ध्यान से देखिएगा, login dot C S में बनाया हुआ फाइल को हम अपने इस मेन स्टाइल में इंपोर्ट कर लिया। तो लॉगिन का जितना css है वो इसमें आ गया और इसको कनेक्ट कर लिया। देखो यहाँ कनेक्ट है, तो इससे मेरा काम हो गया। तो ये कार्ड बन के तैयार है, हम आराम से लॉगिन में काम कर सकते हैं। जैसे बॉर्डर रेडियस करना वगैरह वगैरह, जो भी आप करना चाहते हो करो, आराम से करो। देखो आ रहा है, ये यहाँ पे भी थोड़ा छोटा ही है, विथ ज़्यादा बड़ा हो गया मेरा। इसको 30 कर दो और इसको 350 कर दो, 50 कम कर दिया तो वाह 30। तो नोटिस करोगे कि लगभग एक जैसा दिख रहा है ना। अब इसमें क्या क्या चीज़ चाहिए वो डालो, जैसे कि ये स्टूडेंट लॉगिन लिखा हुआ चाहिए वगैरह वगैरह। तो हम सारी चीज़ें बनाते हैं, आप देखिए आराम से। ये कार्ड है, कार्ड के अंदर में हम सबसे पहले ये एच टू का इस्तेमाल करके हम स्टूडेंट लॉगिन लिख देते हैं। उसके बाद एक पतला सा तुम लाइन देख रहे हो, देख रहे हो यहाँ पे ब्लैक कलर का है, वो एच आर से आ सकता है, हॉरिजॉन्टल लाइन आ गया। इसके बाद आपको करना है क्या, एक ग्रुप बनाना है, लेबल और ये इनपुट, लेबल और ये इनपुट, तो ऐसा कर सकते हैं। तो लेबल इनपुट के लिए मार्जिन बॉटम लिख देते हैं एम बी, मतलब मार्जिन बॉटम, ठीक है। हालांकि इसका नाम ग्रुप भी लिख सकते थे, ग्रुप ये भी चलेगा। और लेबल डाल देते हैं, हम लेबल पढ़ा है HTML में, फोर किसके लिए, तो ईमेल के लिए। और ये पब्लिक को क्या दिखेगा, तो ईमेल ही दिख रहा है, वही डाल देते हैं। उसके जस्ट नीचे इनपुट टाइप, और इनपुट टाइप क्या होगा, ईमेल होगा। और यहाँ पे इनपुट टाइप टेक्स्ट लिख दो, टेक्स्ट लिख दो, क्लास लगा के इसमें लिख दो इनपुट, ताकि इसको css डायरेक्ट कर सकें डॉट इनपुट लगा के। अब प्लेस होल्डर पे क्या लिखा हुआ है वो देखो, ये अगर मिटा दे तो प्लेस होल्डर पे कुछ लिखा हुआ दिख रहा है, नहीं, ब्लैंक है, तो प्लेस होल्डर एकदम ब्लैंक है, यानी डालने की ज़रूरत ही नहीं है।
कुछ नहीं करना। इसी तरीके से एक और ग्रुप बनाओ, ग्रुप सेम css का नाम, और इसमें लेबल फोर किसके लिए, तो पासवर्ड, और ये पब्लिक को क्या दिखेगा, तो पासवर्ड, और इनपुट टाइप क्या होगा, इनपुट टाइप पासवर्ड, और नाम क्लास का क्या होगा, तो इनपुट, जो कि दोनों को css एक साथ कर सकते हैं। ये हो गया मेरा तैयार, यहाँ तक काम कर लिया। अब रिमेंबर मी और फॉरगेट पासवर्ड, ये दोनों के लिए एक सेक्शन बनाना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे एक बनाएंगे हेल्प, ठीक है, हेल्प लगा देते हैं, हेल्प नाम का क्लास रख दिया, और उसके अंदर दो स्पैन डालते हैं। एक स्पैन में लिखते हैं इनपुट टाइप रेडियो, रेडियो नहीं check box, input type check box के बगल में लिखा हुआ है remember me, remember M E M B, ठीक है, रिमेंबर मी लिखा हुआ। उसके जस्ट अपोजिट साइड में क्या किया हुआ है, तो एक ए टैग में बना हुआ है, लिंक है वो, देखो फॉरगेट योर पासवर्ड लिंक है, तो फॉरगेट इसमें क्लास में नाम, इसका नाम रख देते हैं फॉरगेट, जब css करेंगे तो उसको यूज़ करेंगे फॉरगेट नाम से। इसमें forget, forget your password question mark, ठीक है, तो बेसिकली फॉरगेट योर पासवर्ड हो गया। उसके जस्ट नीचे देखो फिर से मेरे पास इस कोने और इस कोने में दो बटन है, तो इसका नाम भी हेल्प पे रखेंगे। कहा है कि हेल्प का css और उसका css दोनों सेम ही रहेगा, इसलिए नाम दोनों का सेम रख दिया। हालांकि नाम का हेल्प की जगह पे content, container, card container, footer, footer one कुछ भी लिख सकते हो, लेकिन हम नाम यही रखा, ठीक है। इनपुट टाइप एक, एक साइड में बटन है, ए टैग से बना हुआ ही बटन है, तो उसका नाम क्लास में बी टी एन रख लेते हैं। अब पहले पुराना जो बटन का जो css किया वो उस पर लागू हो जाएगा। और बी टी एन डैश ये कौन सा कलर है, teal, B T N dash teal आ गया, तो वो सर्कल वाला मामला इसमें आ जाएगा, ठीक है। और इसमें यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, न्यू स्टूडेंट, न्यू स्टूडेंट, ये कैपिटल में लिखा है इसलिए हम भी कैपिटल में लिख दिया। और दूसरा जो लिंक है वो है लॉग इन, लॉग इन, और इसका जो कलर है वो ब्लैक है, राइट, ब्लैक है ना, ठीक है। तो B G, B T N dash, sorry B T N dash, याद है तुम लोगों को ये क्लास का नाम रखा था हम, B T N dash black, B T N dash teal, वो अभी समझ में आ जाएगा तुमको। देखो आउटपुट कलर अपने आप आ गया, तो वो सारा चीज़ किया हुआ था तो उसी को यूज़ किया, बट ये गोल हो गया, तो इसको हटाने का भी तरीका हम बताएंगे अभी जस्ट, लेकिन कुछ काम और कर लेते पहले तब। तो कार्ड के अंदर में, कार्ड का जो css है उसमें क्या क्या लिखना है, तो कार्ड में एक बात लिखनी है, वो ये है कि डिस्प्ले इसका फ्लिक्स होगा, सॉरी डिस्प्ले ज़्यादा बार लिखे, फ्लिक्स होगा, और इसका जो फ्लिक्स डायरेक्शन होगा वो कॉलम होगा, और थोड़ा गैप होगा, दस बीस तो देना ही होगा, और थोड़ा पैडिंग होगा दस पिक्सल सभी साइड से। देखो पैडिंग भी आ गया, वो लाइन भी आ गया, वो टेक्स्ट भी आ गया, और ये एक दूसरे के नीचे नहीं आ रहा, कोई बात नहीं। इसका नाम है ग्रुप, और इसको, इसको लिखेंगे डिस्प्ले फ्लिक्स और फ्लिक्स डायरेक्शन कॉलम, एक दूसरे के नीचे चाहिए तो कॉलम, और गैप कितना देना है, तो ज़्यादा नहीं, पाँच पिक्सल, उससे ज़्यादा नहीं देना है। देखिए गैप आ गया। अब हम लोग बाकी चीज़ें कर सकते हैं, जैसे लेबल के ऊपर क्या काम करना है वो लेबल का टेक्स्ट के ऊपर कर सकते हो, जैसे फॉन्ट वेट बढ़ाना है बढ़ा दो, देखो मोटा हो गया, ठीक है। फॉन्ट साइज छोटा करना है कर दो, बारह पिक्सल, ये सब लेबल के ऊपर हो रहा है, ये जो लेबल है ये। तो इसका फॉन्ट साइज़ अगर आपको फॉन्ट फैमिली वो तो सन सेरिफ लगी गया होगा तो उसको छोड़ दो। तो यहाँ पे फ़िलहाल इसको मोटा से थोड़ा सा पतला कर देते हैं, इतना मोटा ठीक नहीं है, सेवन हंड्रेड ठीक है चलेगा। और जो गैप हम दिए थे पाँच पिक्सल एकदम नहीं चाहिए गैप, हमको लग रहा है गैप के बिना काम करना होगा, तो हम सटा हुआ था, देखो आ गया। इसके बाद हम लोग रिमेंबर मी और ये, इस दोनों का नाम हम लोग हेल्प रखा था, हेल्प। इसमें क्या होगा, एक कोने में ये एक कोने में वो, तो डिस्प्ले फ्लेक्स और लिखेंगे जस्टिफाई कंटेंट स्पेस बिटवीन, हो गया, दोनों एक दूसरे के कोने में चला गया, ये भी चला गया ये भी चला गया, दोनों का नाम सेम था इसलिए। अब हम लोग का ये जो पतला पतला लग रहा है दिखने में वो थोड़ा ठीक करना पड़ेगा, तो कोई बात नहीं, उसका नाम रखेंगे, उसका नाम रखा हुआ है इनपुट, ये नाम है। हम इसको आराम से करेंगे कि देखो इनपुट तुम्हारा फॉन्ट साइज़ थोड़ा सा बढ़ेगा तो बाईस पिक्सल, तो उससे ऑटोमेटिक उसका बॉक्स का साइज़ बढ़ेगा। फॉन्ट साइज़ बढ़ाने के बाद पैडिंग डालना है तो ऊपर नीचे से दस और लेकिन दाएं बाएं से बीस, देखो। और जो लिखने का जगह है वो काफ़ी बड़ा हो गया अब। और इसका थोड़ा सा बॉर्डर जो है वो आप चाहो तो चेंज कर सकते हो, सॉलिड, और ये ग्रे कलर के लिए हम ट्रिपल ई कर देते थे ताकि उतना नहीं, ट्रिपल डी थोड़ा डार्क ग्रे ठीक रहेगा, ये ठीक है, देखो देखो ठीक है, इस तरीके से काम हो सकता है। तो बाकी जो चीज़ है जैसे कि इसमें डिस्टेंस कितना होगा वो वगैरह वगैरह वो अपने से कर सकते हो, जैसे हेल्प को तुम थोड़ा नीचे ला सकते हो या इनपुट में मार्जिन they सकते हो, वो अपने हिसाब से design किया जा सकता है। पहले तो पैडिंग ज़्यादा चाहिए, हम जो कार्ड में पैडिंग डाले हैं दस वो काफ़ी नहीं है, तो इसमें तीस या बीस ऐसे दे सकते हैं। देखो पैडिंग ज़्यादा हुआ तो हाइट इसका क्या हुआ, बढ़ गया, हाइट तीन सौ पचास दिए थे, इसको कर देंगे ऑटो, यानी जितना जग, सम, जितना कंटेंट है उतना ही चाहिए, तो ये अपने आप ऑटो हो गया। अब जो गैप दिए थे कार्ड्स में वो थोड़ा बढ़ा देंगे, यानी बीस कर देंगे इसको, तो गैप्स भी अच्छे खासे बढ़ गए। और ये design धीरे धीरे, ये जो लाइन है एच आर वाला लाइन है वो थोड़ा सा ज़्यादा बोल्ड नज़र आ रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे एच आर को css कर देंगे। तो क्या लिखेंगे एच आर को css करके, देखो आ, पहले तो बैकग्राउंड कलर रेड लगा के देख लेते हैं कि बैकग्राउंड कलर से चेंज होगा या बॉर्डर से चेंज होगा। Border one pixel solid red, देखो रेड कलर चेंज हो गया। तो हम इसको वन पिक्सल ना देकर ज़ीरो पॉइंट फाइव पिक्सल भी दे सकते हैं, ऐसा भी हो सकता है। आ, अगर तुम वन पिक्सल भी दे रहे हो तो कोई बात नहीं, अगर लाइट कलर दे दोगे तो पता नहीं चलेगा। तो रेड के बाद ये जो ट्रिपल डी कलर होता है ग्रे होता है, देखो पतला ग्रे कलर आ गया। तो ये पॉसिबल होगा जो तुम चाहो तो कर सकते हो। और वन पिक्सल आ रहा है, उसके अलावा मतलब लगता है हमको आउटलाइन भी होगा शायद, तो इसको ज़ीरो करके देखते हैं, आउटलाइन ज़ीरो। अच्छा ये बॉर्डर जो है ना दोनों साइड से चला गया होगा, तो बॉर्डर जैसे बॉटम लगा देते हैं, तो इसे मोटा थोड़ा सा पतला होना चाहिए।
चलो कोई बात नहीं, इतना काफ़ी रहेगा। और दूसरी चीज़ ये है कि ये बटन गोल गोल आ रहा है, गोल गोल नहीं चाहिए हमको, तो हम एक तो क्लास बनाएंगे। देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, देखो नो राउंडेड क्लास बना दिया, और इसमें लिखेंगे बॉर्डर रेडियस ज़ीरो पिक्सल या ज़ीरो सिर्फ लिख देने से हो जाएगा। और इंपॉर्टेंट लगा दो, यानी अगर कोई ओवरराइट भी हम करना चाहे तो इम्पॉर्टेंट। देखो तो इससे क्या हुआ, नो राउंडेड जहाँ भी लगाएंगे उसका बॉर्डर रेडियस कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो ये दोनों में लगा दो, स्पेस दे के लिखो नो राउंडेड, इसमें भी ऐसा करो नो, तो जो इसमें ऊपर का css से लागू होके आ रहा है उसको ओवरराइट करके देखो क्या कर दिया, राउंडेड खत्म हो गया। तो ये पॉसिबिलिटी है कि हम इसका पेज बनाते हैं। अब क्या है कि होम पे जब क्लिक करें तो होम पेज पे आए, और जब लिंक पे क्लिक करें तो लिंक में जाए, तो होम पेज को एक्टिव करने के लिए क्या लिखना होगा, index dot H T M L. और ये बात दोनों जगह लिखना होगा क्योंकि हेडर दो जगह पे। अब एक इंटरेस्टिंग चीज़ देखो, होम पे जब क्लिक करेंगे तो होम पेज खुल गया, और लॉगिन पे जब क्लिक करेंगे तो लॉगिन पेज खुल गया, यानी एक ही वेबसाइट का दो पेज अलग-अलग। तो ये यहाँ पर अब इसी तरीके से बाकी पेज जैसे अबाउट, कोर्स, अचीवमेंट और कॉन्टैक्ट भी बनाएंगे। तो सबसे पहले अबाउट बनाएंगे, ठीक है। अबाउट पेज में देखो क्या बना हुआ है, एक पतला सा पट्टी ऊपर में, हेडर वैसे ही वैसे ही सेम है, और ये सब कुछ बना हुआ है, इसके नीचे ये टेक्स्ट है, बाकी कुछ भी नहीं है। चलो बनाते हैं नया पेज। नया पेज का नाम है about dot H T M L, about ही नहीं अबाउट, ई लग गया एक्स्ट्रा, उसको हटा दिया। अब इसमें क्या चीज़ कॉपी है, यानी क्या चीज़ सेम है, तो हेडर तक तो सब कुछ सेम है, राइट। कॉपी करो आराम से, अबाउट में पेस्ट कर दो। हेडर के बाद बॉडी टैग का एंडिंग नहीं लेकर आए थे और HTML का एंडिंग ध्यान से करना, गलती नहीं होना चाहिए। और टाइटल में अबाउट अस ये तो लिख ही सकते हैं, ठीक है। अब ये जो हेडर है मेरे पास, ये जो हेडर है मेरे पास, इसका इस्तेमाल आराम से हम देख सकते हैं अबाउट पेज में हुआ कि नहीं हुआ। अब तुम्हारे पास तीन जगह लिखना है अबाउट का लिंक, क्योंकि अब तीन जगह हेडर है, तो about dot H T M L यहाँ लिखा गया। और इसी तरीके से देखो इंडेक्स में भी about dot H T M L, और इसी तरीके से लॉगिन में भी, यानी सब में सभी पेज में रहना चाहिए, नहीं तो किसी एक पेज से काम नहीं करेगा। देखो कमाल की बात। अब हम लोग होम पेज में आ सकते हैं, लॉगिन में जा सकते हैं, और अबाउट का पेज भी बना लिया। ये अबाउट का पेज ऊपर देखो लिखा हुआ अबाउट अस, इसका मतलब वो अबाउट का पेज बन के तैयार है। अब हमको जो बाकी रेस्ट काम करना है अबाउट में, वो सुनो क्या करना है। पहली ये बात कि हम लोग इसका css भी अलग कर सकते हैं, जैसे मैंने लॉगिन का किया था, तो about dot C S S नाम, about dot C S S नाम रख दिया। अब इसको अपने मेन फाइल में इंक्लूड कर सकते हैं। कैसे? वही तरीका, क्या लिखना होगा, नया सिंटेक्स सीख रहे हैं आज हम लोग, import at the rate import, और उसमें बीच में क्या लिखना पड़ेगा, css का नाम, हो गया।
तो इससे क्या हुआ, about dot C S S भी इसी स्टाइल में आके लिंक हो गया। तो हमारा एक, एक क्या हो गया कि एक सारा कच मिलके एक कचरा नहीं बना रहा है, अलग अलग चीज़ अलग अलग जगह इंपोर्ट से आ रहा है। तो हम लोग अब उसको खोलेंगे, कौन सा पेज है, about dot C S S, ये about dot C S S और ये about dot H T M L page. तो इसमें क्या करना है, इसमें वो काम करना है जो नीचे रेस्ट है। जैसे देखो ये पट्टी बनाते हैं, ये वाला, ये जो टिल कलर का पट्टी है, इसका नाम हम लोग रखते हैं, पहले तो इसका नाम एक बार हम बैनर नाम रख के देखें क्या, शायद उसमें हाइट नहीं दिया था, देखते हैं बैनर नाम से। अगर इस पर बैनर नाम से रखेंगे और css इसका ठीक ठाक लागू हो गया, देखो ये चौड़ा आ गया, आ गया ना। तो बैनर में पहले से css जो बैनर नाम से किया हुआ है, है ना, देखो ये किया हुआ है ना, इसमें हाइट कितना दिया हुआ है, 500। अगर इसको ऑटो कर देंगे तो क्या होगा, ये तो पतला हो गया, लेकिन होम पेज पे ठीक ठाक है, हाँ एकदम ठीक है। तो इसका मतलब हम पुराना वाला बैनर को ही अपने में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ ऑटो लगाने का फ़ायदा क्या हुआ कि जितना कंटेंट है उतना आया, और जब यहाँ पे क्लिक किया तो जितना कंटेंट है उतना आएगा। तो एक जगह पतला एक जगह मोटा दिखेगा, तो आराम से इसको यूज़ कर सकते हैं। देखो कैसे बैनर के अंदर क्या क्या करना है तो वो बता दो। बैनर के अंदर हमको क्या चाहिए वो डिस्कस करने की चीज़ है। यहाँ पे हम लोग इसका नाम रख देते हैं, आ, पहली चीज़ है, पहली चीज़ हो गया बैनर के अंदर में नेव, नेव नाम रख लेते हैं। नेव क्यों नाम रखा हम, क्योंकि देखो ये जो होम और ये जो अबाउट दिखा रहा है वो एक तरह का ब्रीड क्रम कहलाता है, इसको कहते हैं ब्रीड क्रम्ब। स्पेलिंग है B R E A D C R U M B, crumb. देखो ब्रीड क्रम्ब एक नेविगेशन करने का तरीका होता है। तो हम लोग ब्रीड क्रम्ब बना रहे हैं, इसलिए इसका नाम ब्रीड क्रम्ब नहीं रख के हम नॉर्मली लिख दिया नेव। तो हम लोग इस तरीके का एक लिंक तैयार करेंगे जिससे हम लोग अपना बता सके कि होम के बाद हम कहाँ पे हैं, अबाउट में हैं, और नीचे में टाइटल है। तो ये ऐसे कुछ बनाते हैं हम यहाँ पे। तो हम इसमें स्पैन का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। स्पैन का इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि लोग कोई लिंक नहीं है इसमें डाला, अच्छा लिंक है डाला हुआ, दोनों में लिंक है। स्पैन के अंदर पहले तो हम वो डाल देंगे आइकन, होम का आइकन, तो लाएंगे हीरो आइकन, हीरो आइकन में सर्च करेंगे होम का लिंक और उसको डाल देंगे। होम लिखो, देखो आ गया होम। इसका कॉपी करते हैं एसवीजी, कॉपी करने के बाद हम यहाँ चिपका देते हैं। ये पेस्ट करने के साथ ही उस पेज में जो अभी हम बना रहे हैं उस पेज में कहीं ना कहीं तुमको आइकन नज़र आएगा। नहीं आया नेव, अच्छा कुछ ना कुछ कर लेते हैं। css हमको लिखना है about dot C S S में, और इसका नाम हो गया डॉट नेव। इसका css होगा और डॉट नेव का css होने के बाद लिखेंगे फ्लिक्स वन, फ्लिक्स वन और डिस्प्ले फ्लिक्स। कहीं आके नज़र नहीं आ रहा ना, एस वी जी तो हम डाल दिया ठीक ठाक।
और इसमें ऐसा कुछ है भी नहीं कि चौबीस बाई चौबीस, ठीक। उसके अंदर लिखेंगे आ, उसके अंदर का जो स्पैन है, नेव के अंदर जो स्पैन है, span S P N S P N span tag है, ठीक है, उसका विथ दस परसेंट। अब आया नज़र, हाँ आ गया। तो हम विथ दिया तो काम हो गया, तो हम इसको पिक्सल में देंगे चौबीस पिक्सल। देखो चौबीस पिक्सल ऐसा होता है। इसको और कम करना चाहते हो तो सोलह पिक्सल। तो अपने हिसाब से आइकन को चेंज कर सकते हो। कलर चेंज करना चाहते हो करो, वाइट, देखो आ गया वाइट, तो ये वाइट कलर का होम दिख रहा है। इसके बाद हमको होम लिखना है, फिर एक एरो का साइन है, फिर अबाउट लिखना है। तो इसी तरीके से हम पूरा करते हैं इसको। स्पैन के बगल में फिर से स्पैन बनाते हैं और लिख देते हैं इसमें होम, बट ये ए टैग में बनेगा, ध्यान रखना है होम। हालांकि इसको फिर स्पैन की ज़रूरत नहीं है, ए टैग से हो गया काम। उसके जस्ट बाद फिर से स्पैन बनेगा और उसमें फिर से आइकन जाएगा, वो आइकन होगा एरो का साइन। देखो होम आ गया है, आइकन का साइन यानी उसका, उसको बोलते हैं कैरी, कैरोवेन, कैरोवेन बोलते हैं। देखो कैरोवेन डैश राइट, कैरोवेन डाल देंगे यहाँ पे स्पैन में, तो ये आइकन भी आ जाएगा। और उसके फिर बाद ए टैग है जिसमें लिखा रहेगा अबाउट। तो इस पर क्लिक करने से, अबाउट पे क्लिक करने से अबाउट में चल जाएंगे, about dot H T M L में जाएंगे, और अगर कोई होम पे क्लिक करेगा तो हम index dot H T M L में चले जाएंगे, ऐसा लिंक कर देते हैं। तो ये हो गया तैयार। देखो देखने में लग रहा है एकदम एक जैसा। अब इसको थोड़ा गैप देना, बाकी चीज़ें हम यहाँ से कर लेंगे। तो सबसे पहले तो हम गैप देने का काम करते हैं। तो कहते हैं नेव के अंदर जो ए टैग है उसका कलर वाइट कर दो। देखो अंडरलाइन तो हम लोग हम लोग वहीं से मिटा दिए थे, ए टैग यूनिवर्सल डाल दिए थे ताकि सभी ए टैग में ऐसा हो। अब थोड़ा स्पेस चाहिए तो स्पेस आएगा गैप से। पहले तो यहाँ लिख देते हैं justify, sorry align item centre और गैप दस पिक्सल बहुत है। देखो गैप आ गया। तो लगभग वैसा ही हम design बना दिए। आइकन अलग है, उसका आइकन सॉलिड है, मेरा आइकन अलग है, लेकिन चीज़ वही है जो हम बनाए। देखो होम पेज से होम पेज में चले गए और इसमें क्लिक करने से यही पेज रिफ्रेश हो जाएगा। खैर इसके जस्ट नीचे क्या लिखा हुआ है, इसके जस्ट नीचे लिखा अबाउट। इसका थोड़ा फॉन्ट साइज, थोड़ा सा फॉन्ट बड़ा बोल्ड कर देते हैं, फॉन्ट वेट 600 कर देते हैं, थोड़ा सा मोटा दिखना चाहिए था, दिख रहा है। अब उसके जस्ट नीचे देखो ये नेव के बाद एक एच टू का इस्तेमाल करके लिख रहे हैं अबाउट अस, ठीक है। अब उसका css करेंगे, देखो ये यहाँ नज़र आ रहा है, उसके नीचे नज़र आना चाहिए। तो इसके लिए हम यहाँ पे लिखेंगे नेव के, नेव नहीं बैनर के बारे में कहेंगे, डॉट डॉट बैनर, नहीं बैनर के बारे में नहीं कह सकते, रुको एक मिनट। ये नेव है और ये एच टू है, ये दोनों को एक, एक साथ कवर करेंगे किसी एक बॉक्स में। इसका नाम रखते हैं बैनर कंटेनर, बैनर कंटेनर, ठीक है, और इसके अंदर डाल देते हैं। तो अब क्या होगा कि हम लिखेंगे ऐसे डॉट बैनर के अंदर जो अंदर जो बैनर कंटेनर है, कंटेनर है उसका डिस्प्ले फ्लिक्स करो और उसका फ्लिक्स डायरेक्शन एक दूसरे के नीचे कर दो, तो क्या होगा, एच वन उसके नीचे आ जाएगा। लेकिन जस्टिफाई कंटेंट सेंटर हो गया अपने आप, तो हम लिखेंगे अलाइन आइटम स्टार्ट कर दो, यानी उधर चला जाए। देखो, और जस्टिफाई कंटेंट स्टार्ट कर दो, ये वाला नहीं चलेगा, इसको हटा दो। लेकिन ये एक गड़बड़ गड़बड़ हो रहा है, हमको लग रहा है वो फ्लिक्स वन छूट रहा है, विथ नहीं पता कर, हाँ ठीक है। देखिए विथ कम था तो बीच में आने लगा था। तो खैर अब हम लोग लिखेंगे बैनर के अंदर जो बैनर कंटेनर है उसके अंदर जो एच टू टैग है उसका कलर वाइट कर दो, वाइट वाइट करवा दिया। थोड़ा सा उसको कहा यहाँ पे इसको कह देंगे गैप दे दो, गैप देगा तो अब आपस में थोड़ा सा गैप आ गया, ज़्यादा गैप है दस पिक्सल, ठीक है। और इसका फॉन्ट साइज़ बढ़वाएंगे एच टू का, तो फॉन्ट साइज़ छब्बीस पिक्सल, थोड़ा थोड़ा सा बोल्ड होना चाहिए, छब्बीस की जगह अट्ठाईस पिक्सल, देखो बत्तीस पिक्सल और बड़ा करना, ठीक है। तो ये जैसे इसमें था वैसे लगभग आ गया, देखो है ना। तो इसके नीचे ये वाला एरिया में क्या करना है, ये वाला एरिया में ये लिखना है। तो तुमको क्या लगता है एकदम बीच में सेंटर में है कि नहीं है, है ना। तो यही चीज़ लिखना है, बट ये इतना जगह छोड़ कर लिख रहा है, इसका ध्यान रखना है, ठीक है। तो हम लोग बैनर का काम ख़त्म कर लिए, बैनर को मोड़ देते हैं और यहाँ पे कमेंट में लिख देते हैं बैनर स्टार्ट, और ये कमेंट लिख देते हैं यहाँ पे कि बैनर एंड हो गया। इसके जस्ट नीचे यहाँ पर इसका नाम रख देते हैं अबाउट कंटेनर, अबाउट के पेज में इसलिए अबाउट कंटेनर नाम रख दिया। अब ऐसा क्या करेंगे कि इसके अंदर में वो सब कुछ लिखा हुआ आ जाएगा। तो बहुत इजी है, आपको जो लिखना है उसको अपने तरीके से लिखना होगा। हम तो कॉपी पेस्ट करके लेते हैं, लेकिन सबको अलग अलग लिखना होगा। जैसे ये एच वन में लिखना होगा, देखो एच वन में लिखने के बाद यहाँ तक कोडिंग तक ये पैराग्राफ में लिखना पड़ेगा, तो हम उसको कट कर लेते हैं और उसको पी टैग में डाल देते हैं। देखो पैराग्राफ में चला गया। अब पैराग्राफ आवर मिशन जो लिखा हुआ है वो एक हेडिंग है, तो एच टू में लिख सकते हैं। एच वन दो बार रिपीट नहीं होता है, ठीक है, ध्यान रखना है। एच टू आवर मिशन हो गया, और यहाँ से यहाँ तक एक पैराग्राफ में चला जाएगा। ये ऊपर कर देते हैं पी, और उसके बाद why choose us, why choose us लिखा हुआ है, ये फिर से हेडिंग है, तो इसको भी एच टू में डाल देना है, एच टू में डाल दिया। और उसके नीचे जितना कुछ है आप देख रहे हैं क्या है वो, जितना कुछ है वो किसमें यू एल एल आई में है ना, HTML में पढ़ा हम लोग, इसी में एक फॉर्मेट में इसमें डाल देते हैं। देखो सबसे पहले लिखेंगे अनऑर्डर लिस्ट एल आई, और इसमें ये सबको डालते चले जाना है। तो हम ऐसा कुछ करेंगे कि ये सब एल आई में कन्वर्ट हो जाए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मल्टी कर्सर का इस्तेमाल करेंगे। देखो कहाँ तक लिखना, सपोर्टिव इन्वायरमेंट तक, यानी यहाँ तक। देखो एक साथ हम मल्टी कर्सर का इस्तेमाल कर रहे हैं और एल आई टैग में डालने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसका जो एंडिंग टैग है ये हम कट कर लिया ताकि हम इसको सबके आखिरी में जोड़ सकें।
देखो कैसे सबका एंडिंग टैग जोड़ दिया। तो ये जो यूएल टैग है इसको हम इसके बाद ख़त्म कर देंगे तो हो जाएगा काम। देखिए अब आपको इसको कर देते हैं फॉर्मेटाइज। फॉर्मेटाइज जैसे करेंगे ये अच्छे से अरेंज हो जाएगा और आपको साफ साफ दिख रहा है कि यू एल एल आई का टैग में आ गया। उसके नीचे का जो चीज़ है प्रोग्रामिंग तक, ये एक पैराग्राफ में आएगा, यानी एक पी टैग में चला जाएगा और उसके जस्ट नीचे वाला जो कंटेंट है ये भी एक अलग अलग पी टैग में चला जाएगा। तो जो पैराग्राफ है वो पी टैग में डाल दिया, बात खत्म हो गया। अब मेरा पेज देखो, ये देखो एकदम हेडिंग वेडिंग, और ये देखो पूरा यू एल एल आई में आ गया। तो पूरी तरह से कंटेंट आ गया, बस इसको बीच में लाने का देर है। तो हम इसका नाम क्या रखे थे, अबाउट कंटेनर। अबाउट कंटेनर। और अबाउट कंटेनर में क्या क्या करना है, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसको डिस्प्ले फ्लिक्स कर देते हैं ताकि एक दूसरे के नीचे आए। फ्लिक्स डायरेक्शन कॉलम कर देते हैं और पैडिंग लगाते हैं। पैडिंग लगाना बहुत ज़रूरी है। ऊपर नीचे से 20 पिक्सल, लेकिन दाएं बाएं से 15 परसेंट। और वो परसेंट क्या करेगा, इसको इधर से घसका देगा, इधर से घसका देगा। देखिए अब आराम से इधर इसका जो स्पेस है इसको आप 15 से 20 कर दो, ये ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है। देख पा रहे हो। अब इसमें जो गैप्स हैं वो हमको कैसे देने हैं, वो बस गैप लिख के देने हैं। गैप 20 पिक्सल। देखो सब कुछ अपने से अपने हिसाब से अरेंज हो गया जैसे चाहिए था। बट ये टेक्स्ट देख लो, ये वाइट रंग में और ये वाला पूरा का पूरा, कोई बात नहीं, एक बार लिखो, एक बार में लिख सकते हो कलर वाइट, बस हो गया। देखो ये मेरा वाला, सबका कलर वाइट। तो अबाउट पेज पे ही बन के तैयार हो गया। होम पेज भी बना, आप इसमें क्लिक कर सकते हो, अबाउट पे भी क्लिक कर सकते हो और अप्लाई पे भी क्लिक कर सकते हो। 10-15 मिनट और रुक जाओ, वेबसाइट ही बना के भेज देते हैं, क्या बोलते हो। चलो तो ये यहाँ तक हम छोड़ देते हैं, बाकी चीज़ें होम, अबाउट और लॉगिन पेज भी ट्राई करो, ठीक है। धीरे धीरे चीज़ें करोगे तो सीख जाओगे जल्दी से, और बहुत आसान है ये सब सीखना, बहुत मुश्किल काम नहीं है। लेकिन अगर सोचोगे कि इतना बड़ा वीडियो है कैसे देखेंगे, तो फिर तो फिर दिक्कत है। लर्निंग के लिए वीडियो लंबा बनाना ही पड़ता है। वैसे भी 26 मिनट का हुआ है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।